तो आपके सामने जो ये येलो कलर की जो स्पोर्ट्स कार खड़ी है आज इसको आप पूरा देख लीजिए और इसको हम बनाएंगे पूर से टाइप कार और पूरी के पूरी वो एक दम स्पोर्ट्स कार लगेगी दिखने एक अंदर शांदार और सबसे बड़ी खास बात ये रहेगी कि ये ओन्ली टू सीटर स्पोर्ट्स कार है कुछ रियर का लुक इस तरीके का किया गया है आप देख सकते हैं और जो ये हैड लैंप कुछ इस तरीके की है इसमें हैड लैंप काफी अट्रेक्टिव है तो इसके साथ में हम कोई शेड़ साथ नहीं करेंगे डिजाइन वगर है वो सेम रहेंगे कुछ बैसिक चीज़ें इसके अंदर हम चेंज करेंगे जैसे स्पोईलर है यह भी काफा काफी अट्रेक्टिव लग रहा है तो इसके साथ भी कोई शेड़ साड़ नहीं करने वाले हैं तो यह रियर लुक कुछ इस तरीके का है इसको ह अल्ली टू सीटर कार है और बहुत ही छोटी कार है अब मान के चलो अल्टो जितनी बड़ी यह कार है दिखने के अंदर और जैसे ही यह रेडी होती है क्या गजब का लुक आएगा अभी मैं दिखाता हूं इसकी जो रुफ है वो किस तरीके की है उपर से यह ओपन रहती है इस तरीके से रुफ अगरे विल्कुल भी नहीं है और गाड़ी की हालत एकदम फिलाल खस्ता अलत है इसको एकदम हो बहु हम नयाग बना देंगे एकदम कोई देखके पता नहीं कर सकता कि यह पुरानी गाड़ी है या फिर नहीं है इसके अंदर इंटीर कुछ इस तरीके गई है यह ओनली बाकि सीड्स के अंदर दो ही है और यह आप देख सकते हैं ग्लासेच बगरा भी जो नॉर्मली है और जो वील्स बगरा है यह आप देख सकते हैं अभी कुछ इस तरीके के इसमें वील्स लगे हुए इनको भी हम टोटल चेंज करेंगे और एकदम जो स्प पड़ेगी तो इसके अंदर हम माइनर चेंज कर सकते हैं ताकि गाड़ी का जो लुक है वो और भी अच्छा है और इसके लावा गाड़ी का जो यह लोकलर है इसके जगह हम कुछ नया ट्राई करेंगे जैसे ब्लेक या फिर और कार्बन ग्रे इस टाइप का कुछ ट्राई करेंगे ताकि स्पोर्ट्स कार है इसके पाड़ी काफी अच्छी लगती है तो इसको इस तरीके का खुछ लुक देने की कोशिश करेंगे फिर यह बोनट है यह आप देख सकते हैं यह भी इसकी डिजैन काफी अच्छी है तो इसके साथ में कोई छेल शाट नहीं करेंगे लेकिन जिस दिन ये गाड़ी रेडी होती है आप कोगी मान गई इससे अच्छी गाड़ी हमने आज तक नहीं देखी है